सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Defence Point पर। दोस्तों, इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा जो है ग्रुप सी की पोस्ट के लिए वैकेंसी डिक्लेयर की गई है, जिसमें कि ऑल इंडिया से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकेंगे और इसमें जो है टोटल 18 वैकेंसी डिक्लेयर की गई है, यानी कि कुल 18 पोस्ट जो है वो आपकी निकाली गई है कोस्ट गार्ड के ग्रुप सी की पोस्ट के लिए। ठीक है, तो इसमें जो है काफ़ी सारी आपकी पोस्ट डिवाइडेड रहने वाली है, जिसके बारे में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आगे दूंगा और साथ ही जो है इनके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एज लिमिट के बारे में भी बताऊंगा। ठीक है, तो उससे पहले आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और कोस्ट गार्ड नाविक एग्जाम के रिगार्डिंग तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो दोस्तों, मैं आपका डाउट पहले ही क्लियर कर देता हूं कि ये जो वैकेंसी है ये आपकी ग्रुप सी की वैकेंसी होने वाली है, ये आपकी नाविक की वैकेंसी नहीं है। ठीक है, और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ सक आ चुका है, तो आप लोग जो है इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के चेक कर सकते हो। और इसके लिए जो है ऑल इंडिया से candidates offline application form fill कर पाएंगे और जो एप्लीकेशन फॉर्म भरने की डेट रखी गई है वो आपकी 23 अक्टूबर रखी गई है। ठीक है, और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है वो आपकी 22 नवंबर 2021 रहने वाली है। ठीक है, टोटल वैकेंसी के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि टोटल जो है 18 वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर जो है कौन से सेंटर पर कितनी वैकेंसी निकाली गई है और कौन कौन सी पोस्ट के लिए डिक्लेयर की गई है। तो दोस्तों, आप लोग जो है यहाँ पर देख सकते हो पोस्ट नेम, लोकेशन और वैकेंसीज। ठीक है, साथ ही जो है आपको यहाँ पर एज लिमिट भी बताई गई है। तो अगर बात करें सिविलियन एमटी ड्राइवर, जिसको ओजी भी बोला जाता है, तो अगर आप लोग इसमें सिलेक्ट होते हो तो आपको जो है जॉब लोकेशन मिलेगी हल्दिया, कोलकाता, भुवनेश्वर या फिर पारादीप में। ठीक है, और इसमें जो है टोटल 8 वैकेंसी निकाली गई है, एज लिमिट 18 से 27 साल रखी गई है। इसके अलावा अगर बात करें फोर्कलिफ्ट ऑपरेटर के बारे में, तो इसकी वैकेंसी जो है आपकी भुवनेश्वर के लिए निकाली गई है और टोटल एक वैकेंसी जो है इसके लिए डिक्लेयर की गई है। सेम एज लिमिट रखी गई है 18 से 27 साल। इसके अलावा दो पोस्ट और है जो कि आपकी एमटी फिटर और फायरमैन की है और ये जो है कोलकाता के लिए है। तो एमटी फिटर की जो है दो पोस्ट निकाली गई है और साथ ही फायरमैन के लिए जो है आपकी चार पोस्ट निकाली गई है और इसमें भी जो है आपकी एज लिमिट 18 से 27 साल रखी गई है। ठीक है, अब अगर बात करें एमटीएस चौकीदार, इंजन ड्राइवर और लश्कर के लिए, तो ये जो है हल्दिया सेंटर के लिए वैकेंसी डिक्लेयर की गई है और इसमें जो है आपकी एक एक पोस्ट के लिए वैकेंसी रहने वाली है और एज लिमिट जो है इसमें 18 से 30 साल रखी गई है। ठीक है, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो भर सकते हो और अगर आप लोगों के घर के पास में ये सेंटर्स पड़ते हैं तो मैं बोलूँगा कि आप लोग जो है इनको ज़रूर से फिल कीजिए, क्योंकि आपको जो है सिर्फ एक पोस्ट से मतलब है और ऑफलाइन जो वैकेंसी आती है उनमें कम एप्लीकेशन फॉर्म जाते हैं, तो इनमें जो है ज़रूर से आप लोगों को अप्लाई करना चाहिए। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है। तो सिविलियन एमटी ड्राइवर की अगर बात करें, जिसको ओजी भी बोला जाता है, तो इसमें जो है आपका क्लास टेंथ पास होना चाहिए और आपका जो है ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास में हैवी और लाइट का जो है दोनों होना चाहिए। साथ ही में जो है आपके पास में ड्राइविंग का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, ठीक है, दो साल का।
ये बात हो गई। इसके अलावा जो है आपको थोड़ा बहुत मोटर के जो पुर्जे वगैरह होते हैं, मोटर पार्ट्स वगैरह जो होते हैं, उनके बारे में भी थोड़ी वो जानकारी होनी चाहिए। अब अगर बात करें कि एमटी फिटर के लिए जो है क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है, तो इसमें भी आपका क्लास टेंथ पास होना चाहिए और दो साल जो है आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए ऑटोमोबाइल वर्कशॉप में, ठीक है। अगर आपके पास में आईटीआई डिप्लोमा है तो आपको जो है पहले प्रेफरेंस यहाँ पर दी जाएगी। अब अगर बात करें कि फोर्क लिफ्ट ऑपरेटर के लिए जो है क्या आपके यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखी गई है, तो इसमें जो है आपके पास में आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। साथ ही में जो है अगर आपके पास में एक्सपीरियंस है तो आपको जो है पहले प्रेफरेंस दी जाएगी और जो है आपको इंग्लिश भी थोड़ी बहुत आनी चाहिए, ठीक है, और क्लास टेंथ जो है आपका पास होना चाहिए। एमटीएस चौकीदार के लिए अगर बात करें तो चौकीदार वालों के लिए जो है क्लास टेंथ आपका पास में होना चाहिए और दो साल का जो है आपका किसी भी इंस्टीट्यूट से या फिर ऑर्गेनाइजेशन से जो है आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए चौकीदार, ठीक है। ये बात हो गई आपके चौकीदार की। फायरमैन की अगर बात की जाए कि क्या क्वालिफिकेशन है, तो आपका जो है क्लास टेंथ पास होना चाहिए, आपकी हाइट जो है वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, चेस्ट जो है वो आपकी 81 सेंटीमीटर से लेकर के 85 के बीच होनी चाहिए और आपका वेट जो है वो 50 केजी होना चाहिए, ठीक है। इसके साथ ही जो है आपको रनिंग भी करनी होगी 183 मीटर्स की, जो कि आपको 96 सेकंड में पूरी करनी है, ठीक है। साथ ही जो है आपके कुछ फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी यहाँ पर लिए जाएंगे। इंजन ड्राइवर की अगर बात करें तो यहाँ पर जो है आपके पास में गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर जो है कोई एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं लश्कर के लिए कि लश्कर के लिए जो है आपके पास में क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो लश्कर के लिए अगर आप सिलेक्ट होना चाहते हो तो आपका जो है क्लास टेंथ पास होना चाहिए, साथ ही में जो है आपके पास में थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए सर्विस ऑन बोट का, ठीक है। तो अगर आप लोग ये एक्सपीरियंस वगैरह रखते हो या फिर जो है किसी भी पोस्ट की क्वालिफिकेशन को पूरा करते हो तो आप लोग इसके लिए ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि ऑफलाइन जो वैकेंसीज होती है उनमें कम एप्लीकेशन फॉर्म जाते हैं और इसमें जो है आप लोगों को ऑफलाइन अप्लाई करना है, फॉर्म को फिल करके भेजना होगा, ठीक है। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो भी है इसकी लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप लोग उसको डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हो। साथ ही में जो नाविक के कैंडिडेट्स हैं उनको मैं एक चीज़ और बता दूँ कि अब जो दोस्तों आप लोग जो है मुझे फॉलो कर सकते हो Unacademy के ऊपर, तो इसमें इसके लिए जो है आपको Unacademy का लर्नर ऐप इंस्टॉल करना है सिंपली। उसके बाद में जो है आपको गेट स्टार्टेड के बटन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर जो है कुछ बेसिक सी इन्फॉर्मेशन अपनी फिलअप कर देनी है। उसके बाद में दोस्तों आपको जो है डिफेंस की कैटेगरी में जा करके एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड को यहाँ पे चूज़ करना है। उसके बाद में जो है आप लोग सर्च बार में जा करके मेरा नाम प्रदीप लिख करके मुझे सर्च कर सकते हो और फॉलो ज़रूर से कर लीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को मेरी आने वाली सारी क्लासेस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और यहाँ पर जो है हमारी कोस्ट गार्ड की रीजनिंग साइंस की क्लास चलती रहती है डेली, तो आप लोग जो है उनमें ज़रूर से इनरोल कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ही शानदार पैटर्न के क्वेश्चंस और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ और साथ ही में जो है हम प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को भी यहाँ पर कवर कर रहे हैं, ठीक है। और अगर आप लोग जो है Unacademy से कोई भी कोर्स परचेस करते हो या फिर जो है आप कोई भी जो है क्लास को अनलॉक करना चाहते हो तो आप लोग हमारा Refferal Code जो है DPYT10 इसको यूज़ ज़रूर से कीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को दस परसेंट तक का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही जो है यहाँ पर कुछ ऑफर्स भी चल रहे हैं प्लस और एक्सक्लूसिव पे, तो एक्सक्लूसिव का मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग जो है ट्वेल्थ मंथ का सब्सक्रिप्शन परचेस करते हो तो यहाँ पर जो है Unacademy की तरफ से आप लोगों को ट्वेल्थ मंथ का एसएसबी सब्सक्रिप्शन फ्री दिया जा रहा है, जो कि आपका उन्नीस से लेकर के इक्कीस अक्टूबर तक वैलिड है। तो इसका फ़ायदा जो है आप लोग ज़रूर से उठाइएगा। साथ ही जो है यहाँ पर प्लस में भी कुछ ऑफर चल रहे हैं, जैसे कि अगर आप लोग सिक्स मंथ का परचेस करते हो एनडीए का सब्सक्रिप्शन तो आप लोगों को जो है यहाँ पर एक महीने का बढ़ा करके दिया जाएगा, यानी कि एक्सटेंड करके दिया जाएगा। और अगर आप लोग ट्वेंटी फोर मंथ के लिए परचेस करते हो तो आप लोगों को जो है यहाँ पर फोर मंथ का सब्सक्रिप्शन एक्सटेंड करके दिया जाएगा। ये भी जो है आपका एक लिमिटेड टाइम के लिए है, तो ज़रूर से इनरोल कर लीजिएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप कोई भी कोर्स परचेस करते हो तो उसमें जो है हमारा Refferal Code D P Y T ten use करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि आप लोगों को टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। इससे रिगार्डिंग सभी लिंक्स जो है आप लोगों को हमारे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को जो है ये सारी जानकारी पसंद आई होगी और कोस्ट गार्ड की जो ग्रुप सी की पोस्ट है उनसे रिगार्डिंग सभी क्वेरी आपकी सॉल्व हो गई होगी। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है या फिर कोई चीज़ आप पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली आप लोगों को रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।